नमस्कार दोस्तों, Sri Ganganagar जिले के पदमपुर इलाके से बड़ी खबर सामने आई है। युवक से परेशान होकर नाबालिग किशोरी ने की आत्महत्या। Padampur वार्ड नंबर 6 के रहने वाले नंद किशोर वर्मा ने पदमपुर पुलिस थाना में पेश होकर परिवाद दी है कि उसकी बेटी मंडी पदमपुर के ही वार्ड नंबर 20 के रहने वाले नत्थूराम के बेटे के साथ अपनी माता के फ़ोन से संपर्क में थी। इस बात का जब परिवार वालों को पता चला तो उसके बाद से किशोरी डिप्रेशन में रहने लग गई थी और युवक उसके बाद भी बार बार संपर्क कर रहा था, जिसके कारण किशोरी पर मानसिक दबाव बना और किशोरी ने कल शुक्रवार 19 जुलाई शाम 7:15 बजे चुन्नी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। परिवार वाले आनन फानन में किशोरी को पदमपुर सरकारी हॉस्पिटल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए युवक को राउंड अप कर लिया है। पोस्टमार्टम के बाद गमगीन माहौल में परिजनों ने नम आंखों से किशोरी को दी अंतिम विदाई। किशोरी के पिता ने युवक के खिलाफ तंग परेशान व मानसिक तौर पर प्रताड़ित करने का आरोप लगाकर करवाया मुकदमा दर्ज। कक्षा 11वीं की छात्रा थी किशोरी, Padampur वार्ड नंबर 6 की निवासी थी किशोरी। ऐसी ही ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर दें और हमारे Facebook Instagram page को फॉलो जरूर कर दें, जिससे हमारे द्वारा कोई भी बड़ी खबर, न्यूज़, घटना, स्टोरी डाली जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जल्द मिलता हूं आपसे एक और बड़ी खबर के साथ। आपका अपना अमित लक्की धवन। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।